हेलो दोस्तों, आज के इस लेक्श में कमेंटिंग इन सीलनमीच पढ़ेंगे कमेंटिंग क्या होती है, जो सीलनमीच में क्या काम करती है, आएगे देखते हैं कमेंटिंग आर पॉर्शन ओफ दे कोड इगनोर बाय दे कंपाइलर मतलब कमेंट वो होते हैं जो आपके दूरिंग दा कंपाइलेशन ओफ दा प्रोग्रम जब चलता है तब वो काम करते तो हैं, यानि प्रिंटिंग में काम नहीं आते, वो एक जंक वैलियू के दौर पर ड्रील कर रहे होते हैं यानि सिर्फ जब सोर्स कोड घर कोई पढ़ता है तो उस लाइन का मतलब बताने के लिए कमेंट होताँ यहां मैंने यह चीज की यूज किया हैं, तो इसको मैं अपनी याद करवाने के लिए रख लेता हूँ किया यहां यहां यूज किया है इस वज़ा से मैं heading बना देता हूं कि यारी मुझे याद रहे मैंने क्या बनाया है commenting row types की होती है single line comment और multiple line comment यही हम एक line पर comment भी कर सकते हैं और काफी जारी line को मिला आगे भी हम comment कर सकते हैं यह syntax है single line comment का और multi line comment का single line को double slash से represent करते हैं और अगर आपने terminate करना होगी अगर आपका को एक line comment खतम हो गया तो enter press करेंगे तो वो उसका यहीं enter press करने से उसकी terminator खतम हो जाएगा वो next line पर आजाएगा और उसकी commenting की जो फील्ड है वो खतम हो जाएगी multiple line के लिए slash star और जहां जहां तक आपने comment करना है तो star और slash से हम close कर देंगे आईए example से इसको देखते हैं यह मैंने code block open किया है सबसे पहले hash include stdio.h header file include की फिर main file include की print कर वाते हैं hello world print h e w l o hello world semicolon single line comment था कि इस लाइन print hello world अब देखें यह white line जो डिपर्जेंट कर रही है कि यह single line comment है यहां हमने this line print hello world यह print तो नहीं होगी लेकिन ऐसा हमें highlight के तोर पर यादरे कि यह line करती है यह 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 से print करते हैं वहले और फिर ज्यादा समझाएगी यह यह देखें है hello world print होगया लेकिन यह यह वाली comment की line print नहीं होगी यह single line comment की वाएसे यह print नहीं होगी अब हम multiple line comment दिखते हैं के वो क्या करते हैं ऐसे ही इसी line को मैं copy करता हूं ctrl c ctrl v कर देता हूं और कहता हूं यह सारे प्रिंट हो जाएं स्क्रीन पर यह दिखें है स्क्राइब करते हैं और जहां तक मैंने comment बंद करना है और यह पूरी की पूरी line comment हो जाएगी यह दो लाइने comment हो गई इसे compile करते हैं और दो दफाए hello world hello world or hello world